असलामु अलेकुम वेलकम टुटूरेंट यूब आज के इस लेक्चर में चेप्टर 10 इंफर्मिशन हैं लिंग एक्ससाइज है 10.4 कुछन है हमाई पास 6 अब यहाप स्टूरेंट से टोटल एंड इनके मार्क्स दिये हैं उर्दू और सेविक्स के कंपेर करना है इन्हों अप्रेंगे उर्दू की करेंगे और इसे इसे कंपेर करेंगे सबसे पहले marks, उर्दू, so x आएगा, x में numbers आएगे, x square आएगा जिन में, इस column में इस number के square आएगे, सबसे पहले, 145, 142, 133, 138, 147, 151, 135, and 160, 12345678, 8 हो गए, समिशन यानि के total है, x का, 1151, 1151, और x square निकालेंगे, इसका, यानि के, 145 का square होता है, 21025, फिर है, 250164, 133 का है, 17689, 17689, फिर है, 19044, फिर है, 21609, फिर है, 22801, फिर, 18225, then 25600, इन सब का total है, माई पास, 166157, अब हमने formula लगाना है, formula variance का लगेगा, बट end में जाके, सिर्व इस पे square root लगेगा, किस नहां से, variance का formula क्या होता है, summation of x upon, x square upon n, minus, summation of x upon n का whole square, so यहां पर value पुट करेंगे, 166157 upon 8, minus, यहां पर आगया, 1151 upon 8 का whole square, दोनों को divide किया, तो हमाए पास आया, 20769, 20769.625, minus, दोनों को divide किया, 143.875, का whole square, और यहां पर, 20769.625, minus, इसका square आगया, 20700.01563, ठीक है, दोनों को minus किया, हमारा answer आया, 69.609, अब हमें variance निकालना होता है, तो हमारा answer यह गया जाता है, बट हमने यहां पर standard deviation निकालना है, बहुत ही simple है, यहां पर देखें, तो, इस sign के ओपर होता है, square, अगर हम इस square को खतम करना जाएं, तो हम क्या करेंगे, यहां पर लगाएंगे, square root 69.609, तो यहां पर square root खतम हो जाएगा, क्या आजाएगा, 8.34, 8.343, answer, यहां पर square खतम हो गया, चिक है, अब हमने यह निकाल लिए, 8.343, उर्दु मार्क्स, अब निकालना है, civics, so marks, civics, ठीक है, x आएगा, x square आएगा, नमबर लिखेंगे, 148, 150, 151, 135, 150, 161, 142, 162, यहां पर आगे summation और total, ठीक है, x square में आजाएगा, 2, 1, 9, 0, 4, 2, 2, 5, 0, 1, 9, 8, 1, 8, 2, 2, 5, 2, 2, 5, 0, 2, 5, 9, 2, 1, 2, 0, 1, 6, 4, and 2, 6, 2, 4, 4, तुनों का total, यहां पर आएगा, 1189, और यहां पर आजाएगा, 177339, फॉर्मुले लगाएंगे अभी, so variance का formula होता है, summation of x square upon n minus, summation of x upon n का whole square, formula में values को put करेंगे, तो यहां पर आजाएगा, 177339 upon 8 minus, 1189 upon 8 का square, तुनों को divide करेंगे यहां पर, तो हो जाएगा, 22167.375 minus, उनों को divide करेंगे, यहां पर आएगा, 148.625 का square, ठीक है, यहां पर, 22167.375 minus होगा, इसके square से, तो इसका square निकाला, 22089.390, तो उनों को minus किया, आंसर आया, 77.985, अब यहां पर देखें, तो variance के उपर, sign के उपर square होता है, तो हमने यहां पर again, square root लगाना है, 77.985 के उपर, तो यहां पर square चला जाएगा, और answer आजाएगा, हमारे पास, 8.8309, so st of Urdu, st of Urdu is less than st of civics, और चाहें तो आप यह भी लिख सकते हैं, students are, students are better in Urdu than civics, ठीक है, तो यह था question number six, उमीद करती हूँ, आपको अच्छे समझ आ गया होगा, अगर वीडियो helpful आओ, तो आपने इसे करना है, like, share and channel पर नियू हैं, को subscribe भी जरूर कियेज़ेगा, for more you can visit our website www.studentube.info, Allah Hafiz